असलाम अलाइकूम, इनिस्टुमेंट सोलेशन चैनेल से मैं होतो हिन सामने आप दो एमोबी देख रहे है, मोटर ओपरेटेट भाल्ब तो ए एमोबी एक की लाइन पे लागा है आप देख रहे है, आमारा राइट साइड ओला एह है ओन अफ भाल्ब और आमारा जो लेट साइड में एमोबी है, यह अक्चुली इन्चिंग भाल्ब है आप ए बात ध्यान से यात रगना, अगर एक की लाइन पे दो एमोबी लागा राएगा तो एक होगा ओन ओन ओफ और एक होगा इन्चिंग भाल्ब तो लास्ट वीडियो में ओन ओन ओफ और इन्चिंग भाल्ब लेके एक वीडियो अपलोड किया था उसमें इसका डीटेल्स मिल जाएगा आप चाहिए तो ओला एक बार देख सकता है इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा तो एक बात अब ध्यान से याद रखना एजो इन्चिंग भाल्ब है इसके लिए देख रहे है तीन केबल अमारा टर्मिलेशन हुआ इधर अक्चोली केबल का टर्मिनल बॉक्स है और राइट साइड में है ओन अप भाल्ब इसके लिए दो केबल इधर कनेक्शन हुआ एक है पावर केबल और एक है हमारा souvent के बंद और जो इंचिंग भाल्ब है इसके लिए तीन केबल कंेक्शन हुआ एक है पावर केबल एक है डिजिटल केबल और एक है हमारा एनालोग कैबल तो आज का वीडियो में यह इमोबी वाल्प का वारिंग डाइग्राम मिंस कैबल कनेक्शन लेके आपको आज ता से समझने के लिए ट्राइ करूंगा तो चलिए हमारा आज का वीडियो स्टाट करते हूँ तो देखिए टार्मिनाल बॉक्स का जो काबर था वह मैं ओपेन किया अभी इधार यह आमारा जो टार्मिनाल है यह आप देख रहे है और इधार टोटाल तीन कैबल टार्मिनेशन हुआ तो मैं एक एक करके आपको इसका टार्मिनेशन डीटेल्स देखाता हूँ तो पहले मैं कैबल को एक बाहर लेके आता हूँ इधार देखिए यह जो रेट कालर इधार एक्च्विल आमारा पाउर कैबल कानेक्शन हुआ 3 फेस 440 वल्टेस का और यह है आमारा एनलोग कैबल देन लेफ्ट साइड में है आनलोग कैबल और बीस में है आमारा डिजिट फेसर बीस में हज रहे है किपना पाउपेन है हो हम लोग देख पाउँ और इधर है 20 में digital cable तो यह digital cable actually 8 pair का इधर 5 pair connection हुआ और 3 pair spare है तो इधर आप देख रहे है 36 में 2 core connection हुआ actually यह 2 common है इसलिए एक सत में connection किया और 35 और 36 में यह है आमारा open command का cable है और 33 और 36 में close command का cable connection हुआ मतलाब इधर से open और close command का cable connection हुआ क्योंकि यह command देने के बादी यह मों भी open और close होगा फिर इधर 1 और 2 number terminal पे आमारा जो open feedback का cable है यह cable connection हुआ और 3 और 6 में है आमारा close feedback का cable connection हुआ मतलाब इधर से MOB का condition क्या है open है क्या close है इसका feedback हमारा control रूम पे जाएगा यह 12 और 36 होके और इधर आप देख रहे 41 और 42 में जो cable connection हुआ यह actually MOB का healthiness के लिए मतलाब MOB अभी healthy है की नहीं MOB में कुछ torque या fault है की नहीं इसका signal आमारा 41 और 42 से जाएगा तो आप लोग ऐसे यह जो आमारा inching MOB है इसका connection cable connection कर सकता है तो यह आमारा inching MOB का cable connection तो हो गिया आभी में एक बार one of MOB का cable connection कैसे करता है वो भी आपको देखाता हूँ यह actually almost same होगा इधर जास्ट एक analog cable connection हुआ और उधर analog cable connection नहीं डाएगा तो देखिए इसका भी कावर में open करके राखा देखिए इधर दो कैबल connection हुआ एक है आमारा digital cable एक है आमारा power cable तो सामने अब देख रहे है रेडल आ यह आमारा power cable connection हुआ थी फेस अब देख रहे है इधर थी फेस supply ऐसा लेका है power supply और यह है आमारा digital cable तो कैबल का मैं थोड़ा सामने लेकर आता हूँ आप देखिए इसका connection almost same है मैं फीड से भी एक बार आपको बता देता हूँ देखिए इधार जो 36 है इसमें दो कैबल connection किया यह आमारा common के लिए उस किया और जो 35 और 36 यह आमारा open कोमंड का दें 33 36 आमारा close कोमंड का और नी 36 में आमारा close feedback के लिए केबल connection किया और इधार उपर में है 41 42 में आमारा इमोवी का healthiness क्या fault क्या torque के लिए जो signal है इधार connection किया तो इधार से आमारा इमोवी का क्या condition है यह सारा इकेबल का थूरू होके हमारा control पे जाएगा और उधार से हम लोग यह इमोवीक में operate भी कार स सकता हूँ ठीक है तो ठीक है हमारा cable connection तो हो गया इतना सा cable connection एक्चिल इमोवी भाल में रहता है आप चाहिए तो यह अला connection देखके भी आपका प्लान में ऐसा रोटर का इमोवी रहेगा तो इसमें भी आप cable connection कर सकता है और रोटर एंट उमा इमोवी में आप लोग ट्राब करता है आज का वीडियो में यह रोटर इमोवी का जो आइरिंग डाइग्राम है एक कैसे एक्चुली होता है यह आपको आपको समझा दिया तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लागा तो प्लीज एक लाइक देके मेरा चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बिलाइक अन बटन को जोरो रन कर दिजिए फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो ओ भी आपको मिल जाएगा और कुछ कोश्चन होगा तो प्लीज कॉमेंट कीजिए दुन्य बाद